नमस्कार दोस्तों, कैल्शियम हमारे शरीर के मुख्य खनिजों में से एक है। अगर इसकी कमी आपके शरीर में होती है तो सबसे ज़्यादा आपके हड्डियों पे इसका प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा थकान, कमजोरी, मांसपेशियों में ऐंठन, शरीर में झुनझुनी, ये सब समस्या देखने को मिलती है। कैल्शियम की कमी अधिकतर छोटे बच्चे और महिलाओं में देखने को मिलती है। जिन छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होती है उनका कद उतना तेज़ी से नहीं बढ़ता है और महिलाओं में अधिकतर दर्द की समस्या रहती है शरीर में, वो कैल्शियम की कमी के कारण ही होती है। जब भी हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी होती है तो या तो आप डॉक्टर से सलाह लेते हैं या कोई भी आपको सलाह देता है दूध पीने की, क्योंकि दूध में काफ़ी ज़्यादा कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है। लेकिन आज के समय में शुद्ध दूध मिलना काफ़ी मुश्किल है। आज के समय में मिलावटी दूध ही ज़्यादा मिलता है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो दूध पीना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अगर उनके शरीर में कैल्शियम की कमी हो तो वो किन चीज़ों का सेवन करें कि उनका शरीर में कैल्शियम की कमी की पूर्ति हो, क्योंकि कैल्शियम की कमी के कारण हमें कई रोग हो सकते हैं। आज हम इस वीडियो में आपको पांच ऐसे खाद्य पदार्थ बताएंगे जिनमें दूध से दस गुना अधिक कैल्शियम पाया जाता है। यानी दूध का सेवन आप करें या ना करें, लेकिन इन खाद्य पदार्थों का सेवन करेंगे तो आपको कहीं उससे ज़्यादा कैल्शियम की मात्रा मिलेगी, जो आपके शरीर के लिए काफ़ी ज़रूरी है। अगर आपके शरीर में भी कैल्शियम की कमी है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी वेस्ट होने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। मानव शरीर को प्रतिदिन 800 से 1000 मिलीग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है, जो इस समय हमारे दैनिक आहार से इसकी पूर्ति नहीं हो पाएगा। इसके लिए हमें अलग से कैल्शियम से भरपूर तत्वों का सेवन करना ही पड़ेगा। अगर आप दूध का सेवन नहीं करना चाहते हैं तो उससे भी ज़्यादा कैल्शियम आपको मिल जाएगा अरहर के दाल के छिलके में। International crops research institute for the semi arid tropics ने कहा है कि अरहर के बीज के छिलके में दूध की तुलना से छः गुना अधिक कैल्शियम होता है, जो आपके बेबी फूड और मिनरल सप्लीमेंट के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। एक शोध के अनुसार 100 ग्राम अरहर के बीज के छिलके में छः सौ बावन मिलीग्राम कैल्शियम होता है, जबकि 100 एम एल दूध में 120 मिलीग्राम ही कैल्शियम होता है। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कैल्शियम की मात्रा दूध की अपेक्षा छः गुना तेज़ी से बढ़ेगी, जिससे आपको ऑस्टियोपोरोसिस और रिकेटस जैसी और भी कमजोरियां नहीं होंगी, जो आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। अधिकतर लोग अरहर के दाल के छिलके को फेंक देते हैं या पशुओं को खिला देते हैं, लेकिन जब भी आप अरहर का दाल का सेवन करें तो उसके छिलके ना निकालें, छिलके सहित दाल का सेवन करें। देखें आपके शरीर में कैल्शियम की मात्रा काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगी अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है तो। दूसरे खाद्य पदार्थ की बात करें दोस्तों तो रागी। अधिकतर लोग गेहूं के आटे की रोटियां खाते हैं, लेकिन अगर आप हफ्ते में दो से तीन दिन भी रागी के आटे की रोटी खाते हैं तो आपके शरीर में कभी भी कैल्शियम की कमी नहीं होगी। एक रिसर्च के अनुसार 100 ग्राम रागी में 344 मिलीग्राम कैल्शियम होता है, जो दूध में मिलने वाले कैल्शियम से कहीं अधिक होता है। कैल्शियम हड्डियों और दांतों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर आप दूध पीना पसंद नहीं करते तो रागी के आटे की रोटियां ज़रूर खाएं। हफ्ते में दो तीन दिन खाएं, देखें आपके शरीर में कैल्शियम की कमी कभी नहीं होगी।
तीसरे खाद्य पदार्थ की बात करें दोस्तों तो टोफू। सोयाबीन स्वाभाविक रूप से कैल्शियम से भरपूर होता है। टोफू जो सोयाबीन से बना होता है, टोफू के 100 ग्राम में आपको 350 मिलीग्राम कैल्शियम मिल जाता है, जो दूध में कैल्शियम की मात्रा से कहीं अधिक होता है। तो दूध की जगह टोफू का भी इस्तेमाल आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। टोफू सोयाबीन से बनाया जाता है। सोयाबीन काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन और कैल्शियम का स्रोत है, लेकिन जब टोफू बनता है तो उसमें कैल्शियम काफ़ी अच्छा मात्रा में पाया जाता है, प्रोटीन भी पाया जाता है। लेकिन अगर आप दूध की जगह टोफू का सेवन करते हैं तो आपको कैल्शियम की मात्रा हमेशा शरीर में पूर्ति होती रहेगी, कभी आप में के शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। चौथे खाद्य पदार्थ की बात करें दोस्तों तो बीन्स। बीन्स आपके दिल के लिए अच्छे होने के अलावा अधिकांश इसमें कैल्शियम के भी अच्छे स्रोत होते हैं। इसमें कैनेलिनी बीन्स के प्रति 100 ग्राम में आपको बासठ मिलीग्राम कैल्शियम होता है। इसके अलावा किडनी बीन्स, नेवी बीन्स और पिंटो बीन्स भी कैल्शियम से भरपूर मात्रा में होता है। तो अगर आप बीन्स का भी सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। पांचवें खाद्य पदार्थ की बात करें दोस्तों तो चिया के बीज। कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप चिया के बीजों का सेवन कर सकते हैं। दो चम्मच चिया सीड्स में आपको एक सौ उनासी मिलीग्राम कैल्शियम पाया जाता है। इसके अलावा इसमें बोरान भी पाया जाता है, जो शरीर को कैल्शियम, फास्फोरस और मैग्नीशियम की मेटाबॉलिज्म देने में मदद करता है। आप स्मूदी, दलिया या फिर दही में चिया के सीड्स डालकर खा सकते हैं। चिया के सीड्स काफ़ी फ़ायदेमंद है। मात्र दो चम्मच ही आपको सेवन करना रहता है रोज़, जिससे आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। यह भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी होती है तो। तो दोस्तों ये पांच खाद्य पदार्थ आप सेवन कर सकते हैं। अगर आप दूध का सेवन नहीं करना चाहते हैं, आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है, तो ये पांच खाद्य पदार्थ में किसी एक का सेवन करें, आपके शरीर में कभी कैल्शियम की कमी नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।